हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।
जय माँ इंद्राक्षी। इंद्राक्षी धाम में दर्शकों आप सभी का हम हार्दिक स्वागत करते हैं। आज के दिन जिन जातकों का जन्म दिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है, उन सभी को हमारी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। आज bhaumwati amawasya है, यानी कि मंगलवार की अमावस्या अपने आप में बहुत अच्छी अमावस्या मानी जाती है। इसमें हमें शाम तक जो भी हमसे बन पड़े हम दान पुण्य भजन स्तोत्र आदि का पाठ जरूर करें। सारी चर्चा इस अंक में होगी, इसको पूरा ध्यान से सुनिएगा। आइए आज का हम पंचांग देख लेते हैं। सात सितंबर दिन मंगलवार, भादो मास, कृष्ण पक्ष, संवत दो हज़ार अठहत्तर, तिथि अमावस्या, नक्षत्र पूर्वा फाल्गुनी, राहु काल तीन से साढ़े चार, दिशा शूल उत्तर दिशा। अब देखिएगा, अमावस्या हर महीने आती है, लेकिन जैसे भौमवारी अमावस्या है, शनिश्चरी अमावस्या है, उधर श्राद्ध पक्ष की अमावस्या है, इनका महत्व अत्यधिक बढ़ जाता है। आज जो भी किसी प्रकार से ये आपको लगता हो कि कोई पितृ ऋण तो हमारे ऊपर नहीं, तो आज के दिन ऋण से उऋण होने का एक बहुत उपयुक्त समय है। आप क्या करें, आज गुड़ वाला जल बना लें और एक लोटा गुड़ वाला जल शिवलिंग के ऊपर चढ़ा के आएं और मीठे तेल की जोत या देसी घी की जोत उनको अर्पण करके आएं। पाँच मिनट उनके श्री चरणों में बैठें। ओम ऋण मुक्तेश्वराय नमः, बस इतना ही बहुत है। ओम ऋण मुक्तेश्वराय नमः, इस मंत्र का आप जप करें। पाँच मिनट करें। जन्मों जन्मांतर के चढ़े हुए ऋण, चाहे आज किसी से लिए उधार का ऋण हो, उसमें भी लाभ मिलता है। एक लोटे जल में पुनः फिर गुड़ या शक्कर घोलें, थोड़ी सी काले तिल मिला लें। दक्षिण दिशा में अपने पितरों को नमन करें, गर्दन झुकावें, प्रणाम करें और अपने समस्त पितरों के निमित्त एक लोटा जल दक्षिण दिशा में दें।
सूर्य नारायण को भी एक लोटा जल आज गुड़ वाला मीठा जल जरूर दें। तीन लोटा जल आज के दिन का बड़ा महात्म्य है। शंभू पर यानी कि शिव पिंडी पर, सूर्य को और दक्षिण दिशा में पितरों के निमित्त। हमेशा ध्यान रखें, जब भी आप शिव पिंडी पर मीठा जल चढ़ाएं, शहद चढ़ाएं, दूध चढ़ाएं, दही चढ़ाएं, उसके बाद एक लोटा जल शुद्ध भी चढ़ा दिया करें ताकि पिंडी साफ स्वच्छ हो सके। चढ़ाने की भावना ये नहीं है कि वो वहीं लगा रहे, भावना है बस चढ़ गया है, भगवान ने उसे स्वीकार कर लिया है। इसी के साथ साथ जिनके पास मंगल वीसा यंत्र हों, आज के दिन मंगल वीसा यंत्रों की सेवा साधना करना, धूप दीप देना बहुत उपयुक्त होता है। जिनके पास नौमुखी के नौ रुद्राक्ष या तीन पहने हैं, उन रुद्राक्ष को भी आज के दिन धूप दीप दिखाना और भगवान शिव का पाठ करना। रुद्राक्ष के ऊपर उंगली रख लें, ऐसे हाथ रख लें, गले में पहना हुआ है, पहले उसको निकाल के धो लें, हल्की सी धूप दीप कर लें और फिर उसको हर हर महादेव या नमः शिवाय बोलते हुए पहने, रुद्राक्ष के ऊपर हाथ रख के फिर अपना उसको एक दो मिनट नमः शिवाय नमः शिवाय या शिव जी का कोई भी मंत्र जप लें, बड़ा उपयुक्त लाभ मिलता है। आज के दिन मंगल देवता के 108 नाम जपने का भी बड़ा महात्म्य है और शक्कर, तिल मिला हुआ और घी मिला हुआ खैर की समिधाओं से या आम की समिधाओं से मंगल देवता का यज्ञ करना बड़ा अच्छा माना जाता है। आज के दिन पितृयज्ञ करना भी बहुत अच्छा माना जाता है। और गायत्री मंत्र तो हर अमावस्या में हमें एक माला, तीन माला जो भी हमसे बन सके हमें जपना ही चाहिए। और एक या तीन माला जपने के बाद हमें फिर सूर्य को और पितरों के निमित्त जल देना चाहिए। जो लोग गायत्री मंत्र या वैसे ज़्यादा नहीं जप सकते, कम से कम 24 बार गायत्री मंत्र पढ़ लेना चाहिए, क्योंकि इसकी 24 ऋचाएँ हैं। आज के दिन पक्षियों की सेवा करना, गौ माता की सेवा करना, मिठाई बांटना, फल बांटना, वस्त्र का दान करना बहुत शुभ माना जाता है। और एक चीज़ और करिएगा, आज के दिन दिन में चलते फिरते उठते बैठते ओम मंगलाय नमः, ओम मंगलाय नमः, ओम मंगलाय नमः इस बीजात्मक मंत्र का जाप करते रहें।
ये भी ध्यान रखना। आज के दिन अपने भोजन में थोड़ा गुड़ जरूर लेना, ये भी आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। और इसी के साथ साथ आज के दिन अगर आप किसी भी सावर मंत्र को सिद्ध करना चाहते हैं या किसी भी अपने मंत्र को दोबारा से उसकी पूजा करना चाहते हैं या यज्ञ करना चाहते हैं, किसी यंत्र की प्राण प्रतिष्ठा करना चाहते हैं, मंत्र को पुनः चैतन्य करना चाहते हैं, तो वो भी बहुत आज के दिन शुभ रहता है। तो आज के दिन की ये जानकारी थी, ध्यान रखिएगा। किसी भी शुभ कर्म को करने के लिए विचार मत कीजिएगा, बस उसे कर डालिएगा। जितना आपसे आज अच्छा हो सके आप जरूर कीजिएगा, ज़्यादा कुछ भी नहीं होता है। तो आज के दिन जो आप सुबह शाम के हिसाब से अपनी पूजा करते हैं, दैनिक पूजा करते हैं, उसे बहुत मन लगा करके करिएगा। आज bhaumwati amawasya है, आपको शुभ फल की प्राप्ति हो। अगर आसपास मंदिर है तो एक लोटा मीठा जल तो आप चढ़ा सकते हैं। तीन लोटा जल मैंने आज के दिन बताया है, इतना तो आप कर ही सकते हैं। और बहुत दूर यदि मंदिर है तो घर में ही अगर शिवलिंग है तो उन पर थोड़ा सा आप मीठा जल चढ़ा करके, बाद में शुद्ध जल चढ़ा करके और वहाँ से साफ़ सफाई करके अच्छे से उनको पहुँच करके अपनी शिव पिंडी को घर में पुनः जहाँ आप स्टैंड वगैरह में जहाँ भी रखते हैं उन्हें अच्छे से रख लीजिएगा। शालिग्राम जी हैं घर में तो ध्यान रखें, उनको भी आज के दिन आप गुड़ से बनी कोई मिठाई, गुड़ से बना कोई भोग या केवल गुड़ ही उनको प्रस्तुत कर दीजिएगा। भगवान तो आपके भाव देखते हैं, वो व्यंजन नहीं देखते हैं। तो बस आप उनको अर्पण करें और बाद में प्रसाद सब रूप सब रूपेण अपने भोजन में उस गुड़ को आप ग्रहण कर सकते हैं। आइए मेरे साथ को समय हो चला आज की ध्यानमाला का, जुड़ते हैं आज की ध्यानमाला में माँ भगवती से।
ॐ सिन्दूरारुणविग्रहां त्रिनयनां माणिक्यमौलिस्फुरात् स्तारानायकशेखरं स्मितमुखी वापेन वक्षोरुवां पाणिभ्यामलपूर्णरत्नचषकां रत्नोत्परां बिभ्रति सौम्यां रत्नघटस्थरक्तचरणां ध्यायेत्पराम् अम्बिकां। खड्गं चक्रगदेषु चापपरिगान् शूलम्बुशुण्डिं शिरा शङ्खं संददतीं करे स्त्रीनयनां सर्वाङ्गभूषावृतां नीलासमद्युतिमस्य पाददशकां सेवे महाकालिकां यामास्तो स्वपितैहरो कमलजो हन्तुं मधुं कैटवम्। विद्युद्दामसमप्रभां मृगपते स्कन्दस्थितां भीषणां कन्या विःकरवालखेटविलसा धस्ताविरासेवितां हस्तेश्चक्रगदाशिखेटविशिखां चापं गुणं तर्जनीं बिभ्राणामलिलात्मिकां शशिधरां दुर्गां त्रिनेत्रां भजे।
कवच बना लें, ध्यान करें, भगवती का शुभ आशीष हम सबके ऊपर बरस रहा है। ओम बोलते हुए नेत्र खोलें, सामान्य हो जाए। शुक्र का राशि परिवर्तन हो चुका है और शुक्र अपनी राशि में आ गए हैं, अपने घर वापसी शुक्र की हुई है, तो बहुत अच्छा इसका लाभ मिलता है। और हमने कुछ इसके विशेष उपाय बताए थे, तो शुक्र का राशि परिवर्तन का उपाय आप, हमने कल ही इसको डाला है, आप इसे ज़रूर सुनिएगा, समझ लीजिएगा। और बाकी वैदिक जन्म पत्रिकाएँ हमने अब करीब करीब सबकी भेज दी हैं, जिनकी रह गई हैं वो भी शायद शीघ्र ही सबको प्राप्त हो जाएंगी। सावन के महीने के कुछ रुद्राक्ष थे बहुत लोगों के, जो हमने प्राण प्रतिष्ठित किए थे, जिन जिन ने संस्थान से हमारे करवाए थे उन सबके हम करीब करीब भेज चुके हैं। किसी को ना मिला हो तो वो हमारे संस्थान में एक बार संपर्क कर सकता है। दूसरी बात, व्यक्तिगत रूप से अभी सुचारू रूप से हम मिलना प्रारंभ नहीं किया है। अभी आपको किसी भी प्रकार की कोई समस्या, आप कहीं भी रहते हैं देश विदेश में, तो उसके लिए अभी आप संस्थान से हमारे कॉल अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। आप स्वस्थ रहें, सुखी रहें, इन्हीं शब्दों के साथ हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय माँ इंद्राक्षी।
मुझे ये अंदर से विश्वास हो रहा था कि जो चीज़ दो तीन मैं ढूंढ रही हूँ, क्योंकि थोड़ी बहुत मैं भी भगवान में आस्था रखती हूँ, तो मैं ये सोची थी कि मुझे वो चीज़ें मिल जाएंगी। और रियली मुझे आज यहाँ बैठ के ऐसा लगा, जो आपने दो तीन चीज़ें करने के लिए बताई हैं, कि शायद मेरी समस्याओं का हल शुरू हो गया आज से।
किसी भी समस्या के समाधान के लिए मिले प्रसिद्ध हस्तरेखा एवं vastu विशेषज्ञ प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्मा जी से। नोट: शिविर में भाग लेने हेतु एवं व्यक्तिगत रूप से मिलने के लिए कॉल करने का समय सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक। हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।